हेलो प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे डिरेक्ट रेट ओफ एजुकेशन की हिंदी की कारे पत्रे का ये दिनांग 17 तारिक की है, कक्षा 4 के बच्चों के लिए क्रम संख्या 134, यहाँ अपना नाम, यहाँ अपने सिक्षक वसिक्षिका का नाम लिखेंगे वाक्यांश के लिए एक शब्द, प्यारे बच्चों, आईए, आज कुछ नया सीखते हैं इन दोनों वाक्यों को पढ़िए, सुरेश लोही की चीज़े बनाता है, सुरेश लुहार है अगर देखेंगे दोनों वाक्या क्या है, सेम ही तो है, लेकिन बस ये वाला सेंटेंस थोड़ा छोटा और एजी हो गया है तो जो लोही की चीज़े बनाता है, उसे क्या कहते हैं? लुहार इन दोनों वाक्यों में एक ही बात कही गई है, पर अग्तु दूसरे वाक्यों में लोहे की चीज़े बनाता के स्थान पर लुहार शब्द का प्रियोग किया गया है इससे यह वाक्य सरल वह छोटा हो गया है कभी कभी किसी बात को कहने के लिए बहुत सारे शब्द न कहकर एक ही शब्द का प्रियोग किया जाता है जैसे हम यह नहीं बोलते जो कपड़े सेलता हो, उसके लिए सिंपल दरजी, जो साथ पढ़ता हो सहपाथी अब प्रश्न एक, नीचे दिये गए चित्रों को देखकर, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिये डांक बातने वाला, जो डांक बातता हो, डाकिया तो यह लिख दिया मैंने, डा, यह रा डा, की, या, डाकिया अगला, गीत गाने वाली, तो जो गाना गाती है सिंगर, वो है गा, यी, का, गाई का ठीक है, गाई का, और पौधे लगाने वाला, माली पौधे लगाने वाला कौन होता है, माली माली, अगला, प्रश्णधो, पढ़िये, समझ ये, ये मा बच्चों, ठीक है समझ ये और उप्युक्त संकेच शब्द चुनकर लिखिये, पढ़ना है, समझना है और उप्युक्त संकेच शब्द चुनकर लिखना है मोहन और सोहन दो दोस्त थे मोहन लोगों का इलाज करता था और सोहन विज्ञान का विशेशग्य था उन दोनों के अंदर बहुत साहज था तथा उन दोनों पर ही विश्वास किया जा सकता था वे दोनों ही ईश्वर में विश्वास रखते थे तो जो लोगों का इलाज करता हो वो है चिकित सक हम यहाँ पर यह रा कर नमबर यह अलरडी लाल से है तो मैं इसे इससे लिख देती हूँ कर तो कर नमबर पर आप लिखेंगे जो लोगों का इलाज करता हो चिकित सक जिस पर विश्वास किया जा सके, वो है विश्वस्निय, ख, दूसरे नमबर पे विश्वस्निय, अगला, इसकी बाद है, जिसमें साहस हो, साहसी, ये रहा तीसरे नमबर का, जो विज्ञान का विशेश अग्य हो, वैज्ञानिक, ये है घ, इसके बाद, लास्ट वाला, इश्वर में विश्वास रखने वाला, आस्तिक, अंग में आएगा, आस्तिक, ठीक है, तो देखो, इसे दुबारा पढ़ो, इन शब्दों का प्रियोग करते हुए, मोहन और सोहन, दो दोस्ते थे, मोहन, क्या था, लोगों का इलाज करने वाला क्या होता है, चिकित सक, तो मोहन चिकित सक था, और सोहन वैज्ञानिक था, उन दोनों के, अंदर बहुत साहसा, तो वो दोनों बहुत साहसी थे, तथा, उन दोनों पर ही, विश्वास मतलब, वे दोनों ही, क्या थे, विश्वस्निय थे, वे दोनों ही, आस्तिक थे, आस्त एक मतलब भगवान में विश्वा सकने वाले तो दोनों ही आस्तिक थे अगला दिये गई वाक्यों में आई काले मूटे छपे वाक्यान के स्थान पर एक शब्द लिखिए कपिल बहुत बोलने वाला लड़का है तो बहुत बोलने वाले की जगे हम एक शब्द लिखेंगे जो बोहुत बोलता है उसे वाचाल कहते हैं तो इस शब्द के लिए हो गया वाचाल कपिल बहुत बोलने वाला लड़का है तो बहुत बोलने वाला क्या होता है वाचाल अगला निखिल हमेशा सच बोलता है निखिल हमेशा क्या करता है सच बोलता है और सच बोलने वाले को कहते हैं सत्यवादी स, आदात, य, व, दी, सत्यवादी अगला, दीपक काम से जी चुराता है जो काम से जी चुराता है, उसे कहते हैं काम चोर वो है काम चोर अगला है, मच्छली जल में रहती है तो जल में रहने वाले होते हैं, जल चर जल चर, ठीक है, जल चर तो ये हो गया, जल चर, जो मच्छली जल में रहती है जो भी जीव जन्तु जल में रहते हैं, उन्हें जल चर कहते हैं अब नीचे दिये गए अनेक शब्दों के लिए, एक शब्द लिखिए जो वर्ष में एक बार हो, वो है वार्शिक, क्या है, वार्शिक जिसकी समान कोई दूसरा ना हो, वो है अद्वितिय, अद्वितिय, अद्वितिय अद्वितिय, यह त है, आप इसे कुछ खलत तरीके से ना लखें, त अद्वितिय, ठीक है, अभी अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कर लीजे, ताकि आने वाली वर्कशीट्स आपके मिसना हो, और अभी भावकों के लिए सुझाओ, मामी पापा के लिए, बच्चों को हमारे सहयकों जैसे सफाई, कर्मी, मोची, दाकिया, मिस्त्री, लुहार, आदी के काम का महत्व बताएं, और COVID-19 से बचने के लिए, हातों को नियमित रूप से धोते रहिए, बाई बच्चों!